जमुकश्मिर में शराब की दुकानों की निलामी सोंबार से शुरू हो गई है इसके लिए 15 मार्च तक बोली लगाने वाले रेजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं 9 से 15 मार्च तक बोली लगेगी इस साल बिड लगाने के लिए रिजर्वड अमाउंट 10,50,000 से शुरू होगा जो पिछले साल 10,25,000 रुपई से था इस बार सरकार का राजसुब भी बढ़ेगा क्योंकि बोली रिजर्वड अमाउंट पर 25,000 की जगा 50,000 रुपई से शुरू होगी एकसाइस डेपार्टमेंट ने प्रोसेस सरल बनाने के लिए हलफ नामे का एक फॉर्मेंट भी जारी किया है जो डेपार्टमेंट की वेबसाइट पर उपलब्ध है इस से किसी को भी हलफ नामा तैयार कराते वक्त गलती नहीं लगेगी इसमें साफ तोर पर बताया गया है कि हलफ नामे में क्या लिखवाना है और कौन से डॉक्यूमेंट समिट कराने है इस बार 289 शराब की दुकानों की बोली लगेगी पिछले साल की तुलना में इस साल 51 नई दुकाने खोली जा रहे है जानकारी के मताबिक एकसाइज डेपार्टमेंट ने हर दुकान के लिए 10 लाक रुपे तक का रिजर्वड अमाउंट रखा है पहली बोली 10 लाक 50 रुपे से शुरू होगी जादा से जादा 14 लाक रुपे तक लगाई जा सकती है इसके बाद फिर दूसरी बोली शुरू होगी पिछले साल कुछ लोगों ने बोली तो दुकानों की लगाई लेकिन वे दुकाने नहीं खोल पाए कई जोगों पर लोगों ने दुकान नहीं खोलने दी तो कहीं पर बोली की रकम आदा नहीं होने के चलते दुकान नहीं खोल पाए एकसाइस डिपार्टमेंट का कहना है कि डिपार्टमेंट की पॉलिसी साफ है कि दुकान खूलने की जिम्मेदारी बोली लगाने वाले की खुद की होगी एकसी बूलने की दुकान खूलने वाले की खुद की खुद की खुद की खुद इन होगी अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेस्बुक पेज लाइक जरूर करें फो इंडिबर्टीजमेंट प्लीज कॉंटेक्ट 705-109-1811